आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Hello guys, इस क्वेश्चन में हमसे बोला है कि name the different kind of compound leaves. Okay, अब हमें पता है कि अपनी जो लीव्स होती हैं बेसिकली वो होती हैं दो तरीके की। ओके, कौन कौन सी? सिंपल लीव्स, ओके, और दूसरा आता है अपना compound leaves. तो हमसे बोला है कि जो अपनी compound leaves होती हैं, compound leaves कौन सी होती हैं जिसमें अपना लैमिना जो होता है वो डिवाइडेड होता है, या कह सकते हैं यहाँ पे बहुत ज़्यादा लीव्स जो होती हैं ग्रुप्स में करती हैं। सिंपल लीव्स में कोई भी अपना जो लैमिना होता है, लीफ ब्लेड जो होता है, वो डिवाइडेड वगैरह नहीं होता। अब compound leaves जो होती है अपनी दो तरीके की होती हैं। सबसे पहले पाइनेटली कंपाउंड, ठीक है, और दूसरा होता है अपना पालमेटली कंपाउंड। तो अब पाइनेटली में और पालमेटली में क्या डिफरेंस होता है? देखो पाइनेटली में अपना जो रैचिस होता है ये डिवाइड वगैरह करता है, ठीक है। पेट्यूल जो होता है फर्दर क्या करता है, डिवाइड करता है, ठीक है, कह सकते हैं फर्दर ये फॉर्म करता है रैचिस, और रैचिस आगे जाकर डिवाइड करता है। लेकिन पालमेटली में क्या होता है, अपनी जो लीव्स होती हैं ये सिर्फ कहाँ पे अरेंज होती हैं, पेट्यूल के टिप पे। अभी आपको डायग्राम देखेंगे तो और क्लियर हो जाएगा। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं पाइनेटली से। अब यहाँ पे देखो ये अपना क्या है, पूरा पेट्यूल यहाँ तक था, ठीक है। पेट्यूल क्या होता है, अपना लीफ का बेस, ये इलोंगेट करा, इसने क्या बना दिया, रैचिस। ओके, तो यहाँ पे रैचिस पे क्या है, लीफ अरेंज हो रखी है, ठीक है। अगर मान लो पेट्यूल सिर्फ इतना सा पोर्शन था लीफ का बेस, यहीं पे अगर बहुत सारी लीव्स होती हैं पेट्यूल के ऊपर ही, तो उसको हम क्या कहते हैं, पालमेटली कंपाउंड। लेकिन ऐसा नहीं हुआ यहाँ पे, यहाँ पे पेट्यूल ने रैचिस बनाया और उस रैचिस के ऊपर लीफ प्रेजेंट है। ओके, अब देखो इसके टाइप्स देखते हैं। पाइनेटली जो कंपाउंड होता है इसके अंदर भी डिफरेंट टाइप्स होते हैं, ठीक है। यहाँ पे पांच टाइप्स होते हैं पाइनेटली कंपाउंड लीफ के। सबसे पहला टाइप कौन सा है अपना, पेरीपिनेट, ठीक है। तो इसको भी हम यहाँ पे लिखते भी जाते हैं साथ साथ। ये आ गया पेरीपिनेट। तो इसमें क्या हो गया, अपना जो लीफलेट्स हैं, ठीक है, जो रैचिस पे अरेंज हो रही हैं, जो इनको लीफ नहीं बोलेंगे अब इनको क्या कहेंगे, लीफलेट्स। क्यों? क्योंकि बड़ी लीफ जो थी डिवाइड हो चुकी है और उसने अब क्या बनाया, लीफलेट्स, इसलिए इसको compound लीफ कहते हैं। समझ रहे हो? Compound लीफ में हम कभी भी लीफ वर्ड यूज नहीं करेंगे, वहां पे क्या यूज करेंगे हमेशा, लीफलेट। ओके, तो अब इस रैचिस के अराउंड देखेंगे अगर हम, तो यहाँ पे इक्वल नंबर ऑफ लीफलेट्स हैं, या कह सकते हैं इवन नंबर ऑफ लीफलेट्स हैं, ठीक है। तो ऐसी type of pinnately compound leaf को हम क्या कहते हैं, पेरीपिनेट, ठीक है। नेक्स्ट है क्या, इसका उल्टा, इम्पेरीपिनेट। तो उसमें क्या होगा कि अब यहाँ पे इवन नंबर है वो ठीक है, लेकिन टर्मिनल जो होता है, रैचिस का जो टर्मिनल होता है वो भी एक सिंगल अनपेयर्ड लीफलेट से खत्म होता है, ओके, या कह सकते हैं हम कि जो अपना रैचेस का टर्मिनल पॉइंट है, वहाँ पे भी एक सिंगल लीफलेट प्रेजेंट होता है तो अल्टीमेटली यहाँ पे अनइवन नंबर हो गया। यहाँ पे क्या था? इवन नंबर यहाँ पे लीफलेट्स का अनइवन नंबर हो गया। ओके आते हैं हम बाइपिनेट पे। तो देखो यहाँ पे अपना पेट्यूल है। पेट्यूल ने आगे एलोंगेशन करके क्या बनाया? रैचेस अब इस केस में क्या होता है? बाइपिनेट के केस में अपना जो रैचेस होता है, ठीक है प्राइमरी रैचेस क्योंकि प्राइमरी रैचेस क्यों बोला? अब ये वाले रैचेस पे देखो, पहले लीफ जो थी, वो हमारे इस वाले रैचेस पे डेवलप कर रही थी, ठीक है? चाहे इवन पेयर में हो, चाहे अनइवन पेयर में हो, लेकिन इस रैचेस पे डेवलप कर रही थी। अब क्या हुआ? ये वाला रैचेस भी अपना ब्रांच हुआ, ठीक है? यानी कि यहाँ पे क्या होता है, अपना प्राइमरी रैचेस जो होता है, ये ब्रांच करता है, ठीक है? ब्रांच और फॉर्म करता है क्या? सेकेंडरी रैचेस किसमें हो रहा है ये? बाइपिनेट में। अब ट्राइपिनेट में देखो, यहीं से हम इसको भी पढ़ लेते हैं। इसमें क्या होगा कि ये रहा अपना रैचेस प्राइमरी रैचेस ये रहा यहाँ पे अपना सेकेंडरी रैचेस सेकेंडरी रैचेस पे भी लीफलेट नहीं है। अब सेकेंडरी रैचेस भी डिवाइड कर रहा है या ब्रांच कर रहा है और क्या फॉर्म कर रहा है? टर्शरी रैचेस ओके इसलिए इसका नाम क्या है? ट्राइपिनेट ओके डिकम्पाउंड में क्या होता है? अपने जो प्राइमरी रैचेस होता है, वो डिवाइड करता है, ठीक है? और यहाँ पे कोई डेफिनेट ऑर्डर नहीं होता कि हाँ वो एक बार डिवाइड करेगा। जैसे यहाँ पे एक बारी ब्रांच करा है, यहाँ पे दो बारी प्राइमरी रैचेस ब्रांच करा है, इसलिए हमें क्या मिल गई? टेरिशरी रैचेस मिल गए। यहाँ पे कोई फिक्स्ड ऑर्डर नहीं है कि दो बारी डिवाइड करेगा, कभी दो बारी कर जाएगा, कभी एक बारी कर जाएगा। ओके इसलिए इसको हम क्या कहते हैं? बाइपिनेट लीव्स ये हो जाता है अपना ट्राइपिनेट लीव्स और फिर ये है अपना डिकम्पाउंड लीव्स ओके तो I guess अब पाइनेटली कंपाउंड लीव्स अच्छे से क्लियर है। हमने इसलिए डायग्राम के साथ समझाया ताकि कोई भी कंफ्यूजन ना आ रहा है। ओके इस पे ध्यान देना है। यहाँ पे क्या हो रहा है? अपना रैचेस डिवाइड कर रहा है। और यहाँ पे क्या हो रहा था? रैचेस के ऊपर ही लीफलेट्स प्रेजेंट थी। तो अब आते हैं हम पालमेटली कंपाउंड लीफ पे। पालमेटली कंपाउंड लीफ में क्या होता है? पेट्यूल देखो, ये पेट्यूल प्रेजेंट है। अब ये इलोंगेट करके रैचेस वगैरह कुछ नहीं बना रहा। जो भी लीव्स हैं, सिर्फ़ पेट्यूल पे ही प्रेजेंट है। ओके तो इसमें भी डिफरेंट टाइप्स होते हैं अपने। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं। इसमें फ़र्स्ट टाइप आता है अपना यूनिफोलिएट लीफ। अब यूनिफोलिएट लीफ क्या होती है? इसके अंदर देखो, अगर आप ध्यान से देखेंगे इस डायग्राम के अंदर तो यहाँ पे अपनी दो लीफलेट्स प्रेजेंट है। ठीक है, एक लीफलेट जो अपनी है, जहाँ पे लिखा हुआ है विंस पेट्यूल यानी कि ये वाला पोर्शन ये रिड्यूस हो चुका है और एक अपना ये रहा लीफलेट। तो लीफलेट तो यहाँ पे दो हैं, लेकिन अपीयर कैसे कर रहा है ये? सिंगल अपीयर कर रहा है, क्योंकि एक जो नीचे वाला है ये रिड्यूस हो चुका है। ओके तो अब यहाँ पे क्या है, क्योंकि यहाँ पे भी अपना लैमिना डिवाइड हो चुका है, इसलिए ये भी अपना किसके अंदर आता है, कंपाउंड लीफ के अंदर आता है। ओके आते हैं हम यूनि के बाद बाइफोलिएट, साफ साफ हमें दिख रहा है पेट्यूल के ऊपर दो लीव्स अरेंज हैं, इसलिए इसको बाइफोलिएट क्या दिया। ओके फिर आते हैं हम ट्राइफोलिएट पे। यहाँ पे कितने लीफलेट्स हैं पेट्योल के टिप पे? तीन लीफलेट्स हैं, इसलिए क्या हो जाएगा अपना ट्राइफोलिएट। ओके, फिर अपना फोर्थ आता है क्वाड्रीफोलिएट, क्योंकि यहाँ पे पेट्योल के टिप पे चार लीफलेट्स हैं। ओके, फिर लास्ट होता है अपना मल्टीफोलिएट। तो इस कंडीशन में पेट्योल के टिप पे पाँच भी हो सकती हैं, उससे ज़्यादा भी हो सकती हैं, different number of leaves present हो सकता है। तो ये होता है अपना palmately compound leaf. Palmately compound leaf easy है, ठीक है, थोड़ी बहुत कंफ्यूजन आपको होगी, वो किसमें होगी, पाइनेटली कंपाउंड में, लेकिन अब वो हमने अच्छे से एक्सप्लेन कर दिया तो आएगी इसमें भी कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। Okay, thank you so much.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।